जी हाँ दोस्तों, क्रिकेट के सभी चाहने वालों का हार्दिक स्वागत है वर्ल्ड कप के बड़े मंच पर। आज का मुकाबला भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया के बीच। टॉस यहाँ पे जीता है भारतीय कप्तान ROHITSHARMA ने और इस शानदार स्टेडियम, दर्शकों से खचाखच भरा हुआ मैदान, पांच पांच ओवर का इस सुपर फाइव मुकाबला आज भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया के बीच दोस्तों यहाँ पे खेला जा रहा है। टॉस जीता है भारतीय कप्तान ROHITSHARMA ने, लिया है पहले बल्लेबाजी का निर्णय। तो आप सभी क्रिकेट के चाहने वालों से निवेदन है कि इस छक्के के साथ मुकाबले को लाइक कर दीजिए। हिटमैन ROHITSHARMA पहली ही गेंद पर ताबड़तोड़ प्रहार, दर्शक दीर्घा में छह रनों के लिए गेंद को डिलीवर कर दिया है। कप्तान पैट कमिंस स्वयं आए हैं पहला ओवर लेकर, सामने हिटमैन ROHITSHARMA. दोस्तों आप लोगों को बता दें कि मुकाबला मात्र पांच पांच ओवर का सुपर फाइव मुकाबला। तो अगर आप लोगों ने अभी तक इस मुकाबले को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर मुकाबले को अंत तक देखना। चलिए तैयार यहाँ पे फिर से ROHITSHARMA सामने पैट कमिंस, और इसमें ROHITSHARMA फंस चुके हैं जाल में, नीचे फील्डर और इस सफलता मिल चुकी है पैट कमिंस को। हिटमैन ROHITSHARMA को कप्तान, ऑस्ट्रेलिया के कप्तान पैट कमिंस ने दूसरी ही गेंद पर कर दिया है चलता। यहाँ पे खुशी के बादल ऑस्ट्रेलिया टीम के ऊपर छाए हुए हैं और संकट के बादल भारतीय टीम के ऊपर छाए हैं। दोस्तों इस शानदार चेन्नई का मैदान, दर्शकों से खचाखच भरा हुआ स्टेडियम और यहाँ पे संकट के बादल भारतीय टीम के ऊपर। ROHITSHARMA ने बनाए छह रन। अगले बल्लेबाज आ चुके हैं दोस्तों यहाँ पे VIRATKOHLI, VIRATKOHLI आए हैं बल्लेबाजी करने के लिए। और आप सभी क्रिकेट के चाहने वालों से निवेदन है कि दोस्तों पांच पांच ओवर के सुपर फाइव मुकाबले में भारतीय टीम का सपोर्ट कीजिए और वर्ल्ड कप जीतेगी भारतीय टीम इस बार, यह दावा दोस्तों। चलिए तैयार और ये सामने जबरदस्त दूसरा विकेट यहाँ पे बैक टू बैक गिल को भी चलता कर दिया। लीजिए लगातार दूसरा विकेट भारतीय टीम के ऊपर संकट के बादल। ऑस्ट्रेलिया टीम ने ताबड़तोड़ गेंदबाजी यहाँ पे कर दी है। ROHITSHARMA, उसके बाद शुभमन गिल। अब यहाँ से क्या होगा इस मुकाबले में? ईशान किशन खेल रहे हैं आज और इस वक्त भारतीय टीम छह रनों के स्कोर पर दो विकेट अपने गंवा बैठी है। पैट कमिंस तैयार, सामने ईशान किशन, देखना होगा अब क्या होगा इस मुकाबले में। और पैट कमिंस के ऊपर ईशान किशन का ताबड़तोड़ प्रहार है, डीप मिड विकेट सीमा रेखा के बाहर डिलीवर कर दिया गेंद को दर्शक दीर्घा में छह रनों के लिए लाजवाब बल्लेबाजी। पहली दो विकेट भारतीय टीम की सलामी बल्लेबाज ऑस्ट्रेलिया कप्तान पैट कमिंस ने पहले ही ओवर में यहाँ पे झटक लिए दोस्तों। अब संकट के बादल भारतीय टीम के ऊपर यहाँ से मंडराते हुए लेकिन आए हैं ईशान किशन बल्लेबाजी करने के लिए। पहली गेंद पर छक्के के साथ पारी का अपनी पारी का खाता खोला है। चलिए पैट कमिंस सामने ईशान किशन, देखना होगा क्या होगा इस मुकाबले में। बड़ी चुनौती और एक शानदार शॉट है, जबरदस्त प्रहार है, फाइनल लेग सीमा रेखा के बाहर, काफी दूर काफी दूर एक सौ उनतालीस मीटर दूर स्टेडियम के बाहर गेंद को डिलीवर कर दिया ईशान किशन।
ऑस्ट्रेलिया टीम को दो सफलताएं मिल चुकी हैं। अब यहां से एक अच्छी पारी की आवश्यकता, अच्छी पारी की जरूरत ईशान किशन से, और ईशान किशन इस बार हवा में गेंद, पीछे फील्डर, लेकिन भाग ने यहाँ पे साथ दिया है, भाग ने साथ दिया। ईशान किशन का जीवन दान शायद यहाँ पे हो सकता है। ओवर की समाप्ति, पहले ओवर की समाप्ति के पश्चात अठारह रन भारतीय टीम, पांच पांच ओवर का मुकाबला दोस्तों। तो मुकाबले को लाइक करके अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए तैयार, और एक और अच्छा शॉट है, पुल कर दिया है VIRATKOHLI. दूसरी तरफ एक तरफ ईशान किशन, और ऑस्ट्रेलिया की टीम ने पहले ओवर में दो सफलताएं दोस्तों ले ली हैं। इसका मतलब ये नहीं कि भारतीय टीम के खिलाड़ियों के नाखून गिर गए हों। यहाँ पे शानदार अंदाज में VIRATKOHLI शॉर्ट पिच लेंथ गेंद थी, पुल किया, विलिस्टन लग की गेंद डीप स्क्वायर लेग सीमा रेखा के बाहर। दर्शक दीर्घा में शानदार बल्लेबाजी, जबरदस्त बल्लेबाजी। चौबीस पर दो भारतीय टीम, एक दशमलव एक ओवर की समाप्ति के पश्चात किंग कोहली सामने बिली स्टैनलेक, और लीजिए फिर से जबरदस्त टाइमिंग है, खूबसूरत प्रहार, एक और शानदार लाजवाब प्रहार। चार रन मिलेंगे इस बार। दर्शकों से खचाखच भरा हुआ स्टेडियम, हजारों की संख्या में दर्शक मौजूद। चेन्नई का एक खूबसूरत मुकाबला, शानदार मैदान, भारत वर्सेस ऑस्ट्रेलिया आमने सामने इस मुकाबले में दोस्तों, और मात्र पांच पांच ओवर का मुकाबला है। तो आप लोगों से निवेदन कि मुकाबले को लाइक कर दीजिए, अंत तक जरूर देखिएगा मुकाबला। पैट कमिंस फील्डिंग में परिवर्तन करते हुए अट्ठाईस पर दो, अट्ठाईस पर दो भारतीय टीम, VIRATKOHLI सामने, और लीजिए इस बार अच्छी गेंद है एकदम ठिकाने पर बिली स्टैनलेक। दो बॉलों पर बाउंड्री आने के बाद तीसरी गेंद पर यहाँ पे वापसी किया बिली स्टैनलेक ने, सामने किंग कोहली। देखना होगा कौन किस पर भारी पड़ेगा, देखना होगा आज के इस मुकाबले में कौन किस पर भारी पड़ेगा। किंग कोहली शानदार बल्लेबाजी, एक और लंबा प्रहार, एक सौ सैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गेंद थी दोस्तों, इसको जबरदस्त अंदाज में एक सौ छत्तीस मीटर दूर ड्राइवर कर दिया किंग कोहली के बल्ले से। शानदार बल्लेबाजी, दर्शकों से खचाखच भरा हुआ स्टेडियम। और दोस्तों आप लोगों को बता दें कि दो हज़ार ग्यारह में भारतीय सरजमी पर वर्ल्ड कप हुआ था। उस वर्ल्ड कप को महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी में भारतीय टीम ने विजय किया था। अब यहाँ पे फिर से एक शानदार वर्ल्ड कप इस वक्त भारतीय सरजमी पर चलता हुआ वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस, और भारतीय टीम अभी तक एक भी मुकाबला नहीं हारी है। तो दोस्तों आज आपके सपोर्ट की जरूरत है, भारतीय टीम को सपोर्ट कीजिए, मुकाबले को लाइक कर दीजिए। और एक और अच्छा शॉट है, डीप स्क्वायर लेग सीमा रेखा के बाहर किंग कोहली के बल्ले से जबरदस्त टाइमिंग, शानदार बल्लेबाजी। चालीस रन भारतीय टीम, दो विकेट के नुकसान पर एक दशमलव पांच ओवर की समाप्ति के पश्चात पहले ओवर में कप्तान पैट कमिंस ने ROHITSHARMA और शुभमन गिल को किया चलता। उसके बाद यहाँ पे किंग कोहली, किंग कोहली और ईशान किशन यहाँ कर रहे हैं बल्लेबाजी। इस वक्त किंग कोहली बहुत ही शानदार फॉर्म में नजर आ रहे हैं। पांच गेंदों पर बाईस रन बनाकर खेल रहे हैं किंग कोहली। ईशान किशन तीन गेंदों पर बारह रन। अंतिम गेंद ओवर के सामने किंग कोहली, और लीजिए अंतिम गेंद पर भी लाजवाब टाइमिंग है, एक और शानदार सिक्स यहाँ पे।
दो ओवर की समाप्ति के पश्चात छियालीस पर दो भारतीय टीम। दोस्तों मुकाबला मात्र पांच पांच ओवर का है, मात्र पांच पांच ओवर का मुकाबला है। तो आप लोगों से विनम्र निवेदन है कि अपना बहुमूल्य समय निकालकर पांच पांच ओवर के इस मुकाबले को पूरा देखें, भारतीय टीम का सपोर्ट करें दोस्तों। नाथन कुल्टर नाइल आए हैं गेंदबाजी करने के लिए, सामने रहेंगे इनके ईशान किशन। अब देखना होगा VIRATKOHLI छह गेंदों पर अट्ठाईस रन बना चुके हैं। दो ओवर की समाप्ति के पश्चात छियालीस पर दो भारतीय टीम। और ईशान किशन लाजवाब टाइमिंग है दर्शक के दीर्घा में, क्या बात है, अद्वितीय अविश्वसनीय बल्लेबाजी ईशान किशन के बल्ले से। और बाहरी किनारा लगा बल्ले का, गेंद के संपर्क में आया लेकिन गेंद गई सीधी सीधी पॉइंट सीमा रेखा के बाहर। दर्शक दीर्घा में काफी दूर यहाँ पे तय कर दिया दोस्तों इस गेंद ने। कप्तान पैट कमिंस फील्डिंग में परिवर्तन करते हुए बावन पर दो, बावन पर दो भारतीय टीम। दो दशमलव एक ओवर की समाप्ति के पश्चात ईशान किशन लाजवाब बल्लेबाजी। इस बार अच्छा शॉट है, अपर कट कर दिया है, पॉइंट लेग सीमा रेखा के बाहर, दर्शक के दीर्घा में छह रनों के लिए अद्वितीय प्रदर्शन। एक सौ तेईस मीटर का काफी दूरी पर भेजा है शॉट ईशान किशन ने। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भारतीय टीम की ताबड़तोड़ प्रदर्शन, ताबड़तोड़ बल्लेबाजी जारी है दोस्तों। अगर आप लोगों ने अभी तक भी इस मुकाबले को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस दबा दीजिए। लगातार दो छक्के ईशान किशन, एक बार अच्छा शॉट है, फाइनल की दिशा में खेलना चाहते थे, संपर्क नहीं हुआ इस बार। अच्छी गेंद वापसी करते हुए यहाँ पे वापसी करते हुए वन बाउंस यहाँ पे चेतावनी दी है गेंदबाज को, वन बाउंस की चेतावनी दी है दोस्तों। और आज के मुकाबले के बारे में आपको बताएं कि टॉस भारतीय कप्तान ROHITSHARMA ने जीता और टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का निर्णय लिया है। और दो दशमलव तीन ओवर में पांच पांच ओवर के इस मुकाबले में भारतीय टीम ने अट्ठावन रन बना दिए हैं दो विकेट के नुकसान पर। ईशान किशन कर रहे हैं बल्लेबाजी और ईशान किशन अच्छा शॉट फ्लिक करना चाहते थे स्क्वायर लेग की दिशा में, लेकिन गति इतनी ज्यादा कि बल्लेबाज को बीट कर दिया। एक सौ बावन नाथन कुल्टर नाइल एक सौ बावन किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ईशान किशन के सामने फिर से तैयार। पांचवी गेंद लेकर देखना होगा इस गेंद को कहां करेंगे डिलीवर। अभी पटकी गेंद है, शानदार टाइमिंग, लाजवाब शॉट है ईशान किशन। वाह, एक ही तो दिल है, कितनी बार जीतोगे ईशान। इस मुकाबले में कुछ ऐसा ही कारनामा करके दिखा रहे हैं ईशान किशन दोस्तों। लाजवाब बल्लेबाजी। आप सभी दर्शकों से मेरा बारंबार निवेदन है कि अगर आप लोगों ने अभी तक भी इस मुकाबले को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, क्योंकि वर्ल्ड कप के सारे मुकाबले यहां से आप लोगों को लाइव देखने के लिए मिलने वाले हैं। शानदार मुकाबला है, चौसठ पर दो भारतीय टीम, दो दशमलव पांच ओवर की समाप्ति के पश्चात देखना होगा अब यहां से क्या होगा इस मुकाबले में। ईशान किशन शानदार फॉर्म में, अच्छा शॉट है, फिर से लाजवाब गेंदबाजी और यहाँ पे सफलता, शायद सफलता मिल चुकी है अपील की। और ईशान किशन दुर्भाग्यशाली रहे, बहुत ही बढ़िया फॉर्म में बल्लेबाजी कर रहे थे, अपना काम बखूबी निभा रहे थे। यहाँ पे तीस बनाए ईशान किशन ने, नौ गेंदों का सामना किया, पांच छक्के लगाए, चौसठ पर तीन भारतीय टीम। अब आ चुके हैं बल्लेबाजी करने के लिए HARDIKPANDYA, वापसी की है, HARDIKPANDYA ने वापसी की है दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ इस मुकाबले में। शानदार सुपर फाइव मुकाबला है। एंड्रयू टाई है गेंदबाज और सामने रहेंगे दोस्तों इनके किंग कोहली। अब देखना होगा किंग कोहली किस अंदाज में करते हैं बल्लेबाजी। चौसठ पर तीन भारतीय टीम, मात्र बारह गेंदें से यहाँ पे मात्र बारह गेंदें और किंग कोहली लाजवाब टाइमिंग है, कवर के ऊपर से शानदार प्रहार, दर्शक दीर्घा में छह रनों के लिए। लाजवाब बल्लेबाजी भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया के बीच वर्ल्ड कप के इस बड़े मंच पर क्रिकेट नाइनटीन GAMEPLAY के माध्यम से आप सभी दर्शक शानदार मुकाबले का आनंद ले रहे हैं दोस्तों। ऐसी ही शानदार कमेंट्री सुनने के लिए और मुकाबले देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस करके आने वाले सारे मुकाबले देखते रहिए। नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम से मिल जाया करेगा दोस्तों। सत्तर पर तीन भारतीय टीम, सामने किंग कोहली चौंतीस के स्कोर पर बल्लेबाजी कर रहे हैं। इस बार तो लो फुल टॉस गेंद थी, लो फुल टॉस गेंद, लाजवाब टाइमिंग और एक खूबसूरत फुटवर्क VIRATKOHLI के बल्ले से बार बार देखने को मिल रहा है दोस्तों। और VIRATKOHLI के बल्ले में जो जान है कि गेंद को सीमा रेखा के बाहर, लो फुल टॉस गेंद थी, बल्ले के निचले हिस्से पर लगी गेंद और गेंद गई दोस्तों सीधी सीमा रेखा के बाहर छह रनों के लिए। जबरदस्त बल्लेबाजी, छिहत्तर पर तीन भारतीय टीम, तीन दशमलव दो ओवर की समाप्ति के पश्चात ओवर the wicket तैयार है एंड्रू टाई। इस बार पटकी गई गेंद थी, पुल कर दिया है मिड विकेट के ऊपर से VIRATKOHLI ने, हवा में गेंद, नीचे फील्डर मौजूद, क्या गेंद को रोक पाएंगे? वन बाउंस गेंद गई है सीमा रेखा के बाहर चार रनों के लिए। फील्डर अगर मौजूद होता तो यहाँ पे जरूर सफलता मिल सकती थी। एंड्रू टाई अच्छी गेंद, लेकिन गेंद को फॉलो किया VIRATKOHLI ने और फॉलो करते हुए गेंद को पुल कर दिया है डीप मिड विकेट सीमा रेखा के बाहर चार रनों के लिए। अस्सी पर तीन भारतीय टीम, VIRATKOHLI चवालीस पर है और एक बार फिर से पुल कर दिया है, शानदार बल्लेबाजी है, इस बार गेंद जाएगी फ्लैट शॉट यहाँ पे, शानदार चार run king Kohli. Andrew Tye के खिलाफ लाजवाब बल्लेबाजी करते हुए बाहरी किनारा लगा बल्ले का, गेंद गई पॉइंट सीमा रेखा के बाहर चार रनों के लिए। कभी कभी बलशाली का दोस्तों लगनशील मेहनती बल्लेबाज का भाग्य भी साथ देता है। शानदार बल्लेबाजी चलती हुई चौरासी पर तीन भारतीय टीम, तीन दशमलव चार ओवर की समाप्ति के पश्चात किंग कोहली और लीजिए लीजिए एक और जबरदस्त टाइमिंग, डीप मिड विकेट सीमा रेखा के बाहर नहीं है, इस बार लॉन्ग लेग सीमा रेखा के बाहर, दर्शक दीर्घा में छह रन के लिए और मात्र ग्यारह गेंदों पर किंग कोहली चेस मास्टर ने अपना यहाँ पे अर्धशतक दोस्तों पूरा कर दिया है। बाकी मैच का आंखों देखा हाल सुनने के लिए मुकाबले को लाइक कर दीजिए दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। तीन दशमलव पांच ओवर में नब्बे रन भारतीय टीम ने खड़े कर दिए। किंग कोहली तैयार, किंग कोहली इस गेंद को और अच्छी गेंद थी, हवा में खेल दिया है, पाइन लेग का फील्डर पीछे मौजूद और यहाँ पे सफलता मिल चुकी है। नब्बे पर चौथे विकेट का पतन भारतीय टीम के हो चुका है। अंतिम ओवर शेष है दोस्तों, यहाँ पे अब देखना होगा चौवन बनाया किंग कोहली ने। अब आएंगे बल्लेबाजी करने के लिए रविंद्र जडेजा और रविंद्र जडेजा HARDIKPANDYA दोनों के बीच में देखना होगा क्या तालमेल यहाँ पे नजर आएगा। स्पिनर को आया गया गेंदबाजी करने के लिए, अंतिम ओवर लेकर है डी SHORT सामने दोस्तों यहाँ पे रविंद्र जडेजा।
और लीजिए जडेजा पहली ही गेंद पर शानदार फुटवर्क है, टाइमिंग आइडियल है, शॉट चॉइस आइडियल है और गेंद को डिलीवर कर दिया है स्टैंड के बाहर दर्शक दीर्घा में छह रनों के लिए। लाजवाब भारतीय टीम। पांच पांच ओवर का दोस्तों मात्र तीस तीस गेंदों का सुपर फाइव मुकाबला भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया के बीच चल रहा है। टॉस जीता दोस्तों यहाँ पे भारतीय टीम ने, कप्तान ROHITSHARMA ने लिया पहले बल्लेबाजी का निर्णय और छियानवे रन खड़े कर दिए हैं चार दशमलव एक ओवर की समाप्ति के पश्चात जडेजा। और इस बार संपर्क अच्छा नहीं है, पीछे फील्डर है लेकिन आसानी से गेंद जाएगी दोस्तों लॉन्ग ऑफ सीमा रेखा के बाहर चार रनों के लिए। देखा यहाँ पे जांचा परखा की मिड ऑफ का फील्डर तीस गज के दायरे के अंदर है, तो उसका पूरा भरपूर फायदा यहाँ पे उठाया ईशान। रविंद्र जडेजा ने गेंद को दिशा मात्र दे दी और दिशा देते ही गेंद चली गई दोस्तों यहाँ पे मिड ऑफ सीमा रेखा के बाहर चार रनों के लिए। शानदार साझेदारी, शानदार तालमेल दोनों ही बल्लेबाजों के बीच में यहाँ पे नजर आ रहा है। आसानी से भारतीय टीम एक सौ पंद्रह का टारगेट खड़ा कर सकती है अभी बची हुई चार गेंदों पर। इस बार फील्डर मौजूद है और यहाँ पे सफलता मिल चुकी है। इसी के साथ भारतीय टीम ने खड़ा कर दिया दोस्तों एक सौ एक रनों का टारगेट ऑस्ट्रेलिया टीम के सामने। अब यहाँ से टारगेट को चेस करेगी ऑस्ट्रेलिया टीम, देखना होगा मात्र पांच पांच ओवर का दोस्तों मुकाबला है। तो अगर आप लोगों ने अभी तक भी इस मुकाबले को लाइक नहीं किया तो फटाफट मुकाबले को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर दीजिए। और पार चेस करने के लिए आ चुकी है यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया टीम। पांच पांच ओवर के इस मुकाबले में भारतीय टीम ने दोस्तों खड़ा किया है सौ रनों का लक्ष्य। अब आ चुकी इस लक्ष्य को पीछा करने के लिए मार्नस लबुसेन के साथ क्रिस लिन, मार्नस लबुसेन के साथ क्रिस लिन आ चुके। मोहम्मद शमी के हाथ में गेंद है, तीस गेंदों पर एक सौ एक रनों की जरूरत है यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया टीम को। मार्नस लबुसेन सामना करेंगे मोहम्मद शमी की गेंदबाजी का। और पहले ही गेंद पर मार्नस लबुसेन सबसे खतरनाक गेंदबाज वर्ल्ड कप इतिहास में दोस्तों, सबसे खतरनाक बल्लेबाज मार्नस लबुसेन। काफी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हैं भारतीय टीम के खिलाफ, तो खासकर जबरदस्त फॉर्म में नजर आ रहे आते हैं। पहली गेंद पर छक्के के साथ पारी की शुरुआत यहां पे करती है मार्नस लबुसेन ने। ऑस्ट्रेलिया टीम ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करती। अब देखना होगा जीत किस टीम की होगी। दूसरी गेंद है, फिर से अच्छा शॉट है, बैक टू बॉलर, एक और जबरदस्त टाइमिंग, हवा में गेंद है, पीछे फील्डर, लेकिन आसानी से आप एक और चार रन मिलते हुए चौका हुआ है इस बार। दो गेंदे दस रन मार्नस लबुसेन। भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया के बीच वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस का शानदार मुकाबला चलता हुआ दोस्तों इस वक्त अट्ठाईस गेंदों पर इक्यानवे रनों की जरूरत है जीत के लिए। मार्नस लबुसेन, मोहम्मद शमी और एक और लाजवाब टाइमिंग है इस बार लॉन्ग ऑफ सीमा रेखा के बाहर, बहुत ही बढ़िया संपर्क हुआ है, गेंद को डिलीवर कर दिया है दर्शक दीर्घा में छह रनों के लिए। भारत बनाम Australia के बीच वर्ल्ड कप के इस बड़े मंच पर ताबड़तोड़ शुरुआत कर दी है दोस्तों ऑस्ट्रेलिया टीम ने। भारतीय टीम ने खड़ा किया एक सौ एक का टारगेट पांच पांच ओवर के इस मुकाबले में और इस टारगेट को यहाँ पे चेज करते हुए लाजवाब टाइमिंग, एक और खूबसूरत शॉट है, वन बाउंस सीमा रेखा के बाहर चार रनों के लिए। पहले ही ओवर में ताबड़तोड़ बल्लेबाजी कर दी है। पहले ही ओवर में मार्नस लबुसेन को भेजा दोस्तों सलामी बल्लेबाज के रूप में और अच्छी खासी बल्लेबाजी करते हैं, ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हैं। चार गेंदों पर बीस रन आ चुके हैं, छब्बीस गेंदों पर इक्यासी रनों की आवश्यकता है। मोहम्मद शमी इस बार अच्छी गेंद थी, जाने दिया है गेंद को विकेट कीपर के पास। बीस रन ऑस्ट्रेलिया, पच्चीस गेंदों पर इक्यासी रनों की जरूरत है जीत के लिए। मार्नस लबुसेन सामने, मोहम्मद शमी की अंतिम गेंद, अंतिम गेंद पर कट किया है, शानदार टाइमिंग है, छक्का आया अगली अंतिम गेंद पर, छह रन मिले। एक ओवर की समाप्ति के पश्चात छब्बीस रन ऑस्ट्रेलिया टीम का स्कोर हो चुका है। क्रिस लिन आए अगले बल्लेबाज, मोहम्मद सिराज के हाथ में गेंद, अठारह रन देकर चार विकेट, इनका सर्वश्रेष्ठ उच्चतम स्कोर वर्ल्ड कप का रहा है दोस्तों। फिलहाल यहाँ पे तैयार है, चौबीस गेंदों पर पिचहत्तर रनों की आवश्यकता है। क्रिस लिन सामने है मोहम्मद सिराज के और सिराज की पहली गेंद और क्रिस लिन आसानी से खेला है मिड ऑफ की दिशा में। बहुत ही शानदार गेंदबाज यहाँ पे एकदम ठिकाने पर पटकी सिराज ने गेंद, बल्लेबाज के चारों खाने चित कर दिए हैं। तेईस गेंदों पर पिचहत्तर रनों की आवश्यकता है जीत के लिए ऑस्ट्रेलिया टीम को एक दशमलव एक ओवर में। और मोहम्मद सिराज क्लीन बोल्ड कर दिया यहाँ पे, क्रिस लिन कोच कर दिया है चलता। क्या बात है, हवा में स्विंग मोहम्मद सिराज और चारों ताने चित्त कर दिए क्रिस लिन के। सफलता भारतीय टीम को मिल चुकी है। लाजवाब गेंदबाजी आप देख सकते हैं रिप्ले में, क्या खूबसूरत गेंदबाजी यहाँ पे। क्रिस लिन काफी निराश, बल्ले को जमीन पर ठोकते हुए यहाँ पे। और चलते हुए अगले बल्लेबाज आएंगे दोस्तों यहाँ पे ग्लेन मैक्सवेल। ग्लेन मैक्सवेल आए हैं यहाँ पे, एक और छक्कों के बेताज बादशाह ग्लेन मैक्सवेल आ चुके हैं। बाईस गेंदों पर पिचहत्तर रनों की जरूरत है जीत के लिए और मैक्सवेल है सामने। पहली गेंद वाइड यॉर्कर यहाँ पे एकदम ठिकाने पर पटकी गेंद, एम्पायर ने इस गेंद को स्वीकार किया है। इक्कीस गेंदों पर पिचहत्तर रनों की दरकार है, छब्बीस पर एक। मार्नस लबुसेन छब्बीस रन बनाए अभी तक बल्लेबाजी कर रहे हैं। फिर से अच्छी गेंद है और यहाँ पे ग्लेन मैक्सवेल कवर के ऊपर से शानदार टाइमिंग, मैक्सी ग्लेन मैक्सवेल शानदार प्रहार, छह रन के लिए यहाँ पे छक्का बटोरा ग्लेन मैक्सवेल ने। शानदार मुकाबला चलता हुआ, दर्शकों से खचाखच भरा हुआ स्टेडियम। और अगर आप लोगों ने अभी तक दोस्तों इस मुकाबले को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, क्योंकि वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस के सारे मुकाबले आप लोगों को यहाँ सब लाइव देखने को मिलने वाले हैं। वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस के सारे मुकाबले लाइव देखने को मिलने वाले हैं। ग्लेन मैक्सवेल फिर से अच्छा शॉट है, बैक टू बॉलर यहाँ पे अपने फॉलो थ्रू में गेंद को फील्ड किया। दो ओवर की समाप्ति हो चुकी है दोस्तों यहाँ पे। अंतिम गेंद शेष है, उन्नीस गेंदों पर उनहत्तर रनों की जरूरत है जीत के लिए ऑस्ट्रेलिया टीम को। गेंदबाजी कर रहे हैं मोहम्मद सिराज। चलिए सिराज की गेंद थी, शानदार टाइमिंग, लेकिन बाहरी किनारा लगा है कीपर के ऊपर से। मैक्सवेल को मिला है शानदार छक्का यहाँ पे।
अंतिम गेंद पर छह रन आए हैं मात्र, तिहरे रनों की जरूरत है। JASPRIT BUMRAH के हाथ में गेंद। मुकाबले में अगर भारतीय टीम को कोई गेंदबाज जिता सकता है यहां से तो एकमात्र गेंदबाज JASPRIT BUMRAH. और बुमराह ने क्लीन बोल्ड कर दिया यहाँ पे, लीजिए मार्नस लबुशेन को। JASPRIT BUMRAH चारों खाने चित्त कर दिए यहाँ पे मार्नस लबुशेन के। यॉर्कर डिलीवरी गेंद थी, बल्लेबाज समझ नहीं पाए, गति से बीट किया यहाँ पे। मार्नस लबुशेन ने बनाए छब्बीस रन, चलता किया JASPRIT BUMRAH ने क्लीन बोल्ड कर दिया दोस्तों यहाँ पे। अगले बल्लेबाज मार्कस स्टोइनिस, मार्कस स्टोइनिस अगले बल्लेबाज के रूप में सत्रह गेंदों पर तिरसठ रनों की आवश्यकता है, दो विकेट गिर चुके अड़तीस के स्कोर पर JASPRIT BUMRAH. और बल्लेबाजी करने आए हैं यहाँ पे मार्कस स्टोइनिस, शानदार टाइमिंग, पीछे फील्डर मौजूद, कवर के ऊपर से शानदार सिक्स यहाँ पे, लाजवाब एक सौ सत्रह मीटर का लंबा छक्का। मार्कस स्टोइनिस मार्नस लबुशेन के आउट होने के बाद आए हैं बल्लेबाजी करने के लिए। भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया के बीच वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस का शानदार मुकाबला चलता हुआ। अगर आप लोगों ने दोस्तों अभी तक इस मुकाबले को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, क्योंकि वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस अभी इस वक्त लाजवाब अंदाज में चलता हुआ। सीधा शॉट के लिए पुल कर दिया, डीप स्क्वायर लेग सीमा रेखा के बाहर, पीछे फील्डर मौजूद हैं, गेंद को नहीं रोक पाएंगे। चार रन यहाँ पे मिलते हुए मार्कस स्टोइनिस को चौका यहाँ पे मिला है शानदार टाइमिंग के साथ। तारीफ कर रही होगी मार्कस स्टोइनिस की दोस्तों, किस खूबसूरत अंदाज में यहाँ पे बल्लेबाजी कर रहे हैं। शानदार टाइमिंग के साथ यहाँ पे चौका बटोरा है। पंद्रह गेंदों पर तिरपन रनों की आवश्यकता है, अब अड़तालीस पर दो ऑस्ट्रेलिया। ओहो हो मार्कस स्टोइनिस, क्या बात है, लाजवाब बल्लेबाजी। JASPRIT BUMRAH सफलता मिली पहली गेंद पर। मार्कस स्टोइनिस आए बल्लेबाजी करने के लिए, लगातार दो छक्के यहाँ पे। मुकाबला दोस्तों मात्र पांच पांच ओवर का चलता हुआ। भारतीय टीम ने जीता टॉस और टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए पांच पांच ओवर के इस मुकाबले में एक सौ एक रन का टारगेट दिया है। चौदह गेंदों पर सैंतालीस रनों की जरूरत है अब यहाँ से ऑस्ट्रेलिया टीम को। अच्छा शॉट है, back to bowler on the ground, पीछे फील्डर मौजूद, सिंगल के साथ यहाँ पे स्ट्राइक रोटेट करेंगे। अब आ चुके हैं मैक्सवेल बल्लेबाजी करने के लिए, चार गेंदों पर बारह के स्कोर पर ग्लेन मैक्सवेल है, मार्कस स्टोइनिस सत्रह के स्कोर पर है। अब देखना होगा कौन इस मुकाबले को जीतेगा। अच्छी गेंद है, ठिकाने पर गेंद, शानदार टाइमिंग, फिर से दौड़ पड़े सिंगल के लिए, आसानी से सिंगल चुराएंगे अंतिम गेंद पर भी। बारह गेंदों पर छियालीस रनों की आवश्यकता है, बारह गेंदों पर छियालीस रनों की आवश्यकता है यहाँ पे दोस्तों। अब देखना होगा किस टीम के पक्ष में आएगा ये मुकाबला। बारह गेंदें छियालीस रन, कुलदीप यादव के हाथ में गेंद, सामने दोस्तों यहाँ पे ग्लेन मैक्सवेल, और मैक्सवेल ही बख्शेंगे। मैक्सवेल ऐसा मौका नहीं छोड़ेंगे, जीत के एकदम करीब आ चुकी है ऑस्ट्रेलिया और भारतीय टीम को ये मुकाबला जीतना है दोस्तों तो एक अच्छे ओवर की जरूरत है। अंतिम ओवर लेके आएंगे जडेजा। फिलहाल यहाँ पे देखना होगा मुकाबला फंसता हुआ नजर आ रहा है। ग्यारह गेंदें उनतालीस रन जीत के ऑस्ट्रेलिया टीम को मैक्सवेल।
और लीजिए एक और ताबड़तोड़ प्रहार है, ग्लेन मैक्सवेल हवाई फायर कर दिया, हेलीकॉप्टर शॉट है और गेंद को भेज दिया दर्शक दीर्घा में छह रनों के लिए। लाजवाब मुकाबला, पूरी तरीके से मुकाबला फंस चुका है। देखना होगा जीत किस टीम की होगी दोस्तों। यहाँ पे लाजवाब मुकाबला है, दर्शकों से खचाखच भरा हुआ है स्टेडियम। अड़सठ पर दो ऑस्ट्रेलिया, दस गेंदों पर तैंतीस रनों की आवश्यकता है। अब देखना होगा जीत किस टीम की होगी। फंस चुके हैं जाल में नीचे फील्डर और कुलदीप यादव ने फंसा लिया है दोस्तों अपने जाल में। कुलदीप यादव ने अपने जाल में फंसा दिया है, ग्लेन मैक्सवेल को कर दिया है चलता। स्लोअर डिलीवरी गेंद थी, समझ नहीं पाए, लाइटेड गेंद थी और हवा में खेल बैठे शॉट। मैक्सवेल ने बनाए पच्चीस। अब आएंगे दोस्तों यहां से अगले बल्लेबाज के रूप में कप्तान पैट कमिंस स्वयं आए हैं। अपने ऊपर भरोसा जताते हुए, अपने ऊपर भरोसा दिखाते हुए कप्तान पैट कमिंस आए हैं बल्लेबाजी करने के लिए। नौ गेंदों पर तैंतीस रनों की आवश्यकता है जीत के लिए। और लीजिए पैट कमिंस आए और पैट कमिंस ने पहली ही गेंद को भेज दिया है दोस्तों डीप मिड विकेट सीमा रेखा के बाहर छह रनों के लिए। अद्वितीय अविश्वसनीय प्रदर्शन, अद्वितीय अविश्वसनीय प्रदर्शन भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया के बीच वर्ल्ड कप का शानदार मुकाबला, बड़ा मंच वर्ल्ड कप का दोस्तों। अगर आप लोगों ने अभी तक भी भारतीय टीम के सपोर्ट में मुकाबले को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दीजिए। चलिए तैयार, यहाँ पे कुलदीप यादव सामने है, पैट कमिंस और एक और अच्छा शॉट है, बैक फुट पे गए, टाइमिंग्स लाजवाब, लेकिन सीधा फील्डर के हाथ में है। फंस चुका है मुकाबला, पैट कमिंस को भी कर दिया चलता। कुलदीप यादव को मिली दूसरी सफलता इस ओवर से। एकदम फंस चुके थे बल्लेबाज, बैक फुट पे आए, टाइम नहीं कर पाए गेंद को और यहाँ पे पैट कमिंस अपना विकेट गंवा बैठे हैं दोस्तों। अब देखना होगा यहाँ पे एलेक्स कैरी अगले बल्लेबाज के रूप में आए हैं, अच्छी बल्लेबाजी करते हैं एलेक्स कैरी। फिलहाल देखना होगा जीत किस टीम की होगी। अंतिम गेंद इस ओवर के, देखना अंतिम गेंद पर बड़ा हिट आएगा तो शायद मुकाबला फिर से फंस सकता है। अंतिम गेंद है, टाइमिंग लाजवाब है, एलेक्स कैरी छक्के के लिए डिलीवर कर दिया है गेंद को। अंतिम ओवर में मात्र इक्कीस रनों की जरूरत है जीत के लिए ऑस्ट्रेलिया टीम को। अब देखते हैं क्या रविंद्र जडेजा यहां से भारतीय टीम को जीत दिला पाएंगे। अंतिम ओवर में मात्र इक्कीस रनों की आवश्यकता है, मार्कस स्टोनिस सामने और अच्छी गेंद है, अच्छी गेंद है, लाजवाब टाइमिंग थी, अच्छी गेंद, खूबसूरत गेंदबाज यहाँ पे जडेजा की तारीफ करनी होगी रविंद्र जडेजा की, शानदार गेंदबाजी करते हुए, लेकिन इस बार नहीं बख्शेंगे। हवा में गेंद है, नीचे फील्डर है, गेंद जाएगी लॉन्ग ऑफ सीमा रेखा के बाहर छह रनों के लिए चार गेंदें।
पंद्रह रनों की जरूरत है, एक कदम आगे बढ़ा है यहाँ पे। शानदार शॉट मार्कस स्टोनिस तेईस के स्कोर पर पहुंच चुके हैं। चार गेंदों पर पंद्रह रनों की जरूरत है ऑस्ट्रेलिया टीम को जीत के लिए। और एक और अच्छा शॉट है, हवा में गेंद है, नीचे फील्डर है, शायद सफलता मिल सकती है यहाँ पे, लेकिन सफलता नहीं है। गेंद गई है दोस्तों लॉन्ग ऑफ सीमा रेखा के बाहर, डग आउट में स्टैंड में टकराई गेंद। शानदार बल्लेबाजी, जबरदस्त मुकाबला। वर्ल्ड कप के इस बड़े मंच पर पॉइंट टेबल के बारे में बात की जाए दोस्तों तो साउथ अफ्रीका नंबर एक पे पहुंच चुकी है। अगर भारतीय टीम मुकाबला जीतेगी इंग्लैंड के साथ तो पहुंच जाएगी नंबर एक पर। फिलहाल यहाँ पे तीन गेंदों पर नौ रनों की जरूरत है। एक और अच्छा शॉट है, डीप मिड विकेट सीमा रेखा के बाहर, मार्कस स्टोनिस के बल्ले से लाजवाब प्रहार, नीचे फील्डर मौजूद। यहाँ पे दोस्तों कैच ड्रॉप हो चुका है, जीवन दान मिल चुका है। आसान सा कैच था और उस कैच को ड्रॉप कर दिया। आप दो गेंदों पर तीन रनों की जरूरत है। शानदार छक्का लगाया, माफ कीजिए कैच नहीं छक्का लगाया। और इस बार अच्छी गेंद है जडेजा की, जोरदार अपील, सफलता नहीं मिलेगी। एक गेंद तीन रन, एक गेंद तीन रन जीत के लिए ऑस्ट्रेलिया टीम को यहाँ से आवश्यकता है दोस्तों। अगर आप लोगों ने अभी तक भी इस मुकाबले को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने में किसी भी प्रकार की कोई धनराशि की आवश्यकता नहीं होती है। फिर से अच्छी गेंद और यहाँ पे बीट कर दिया है, भारतीय टीम ने मुकाबला जीत लिया है दोस्तों। एक रन से भारतीय टीम ने मुकाबला जीत लिया है। खुशी का माहौल, दर्शकों से खचाखच भरा हुआ स्टेडियम। और अगर आप लोगों ने अभी तक दोस्तों इस मुकाबले को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए।